आईए जानते हैं 36 गड़ में आने वाले अगले 24 घंटों में कैसा रहेगा मोसम तो रायपूर मोसम विज्ञान के तरप से ताज़ा अपडेट निकल कर आ रहे हैं जिसमें मोसम भागने सभी जीलों में कैसा रहेगा मोसम कहां पर बारिस होगी तो कहां पर बादल चायर है ग जानेंगे इसे वीडियो में तो इसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को अंचरूर करना और हाँ जीलों के नाम हमें कॉमेंट बॉक्स में बताना ना भूलेगा तो बारिस वाले जीलों के नाम जानने से पहले यह जान लेते हैं कि आज तापमान जीले में कितना रहेगा दिन में अधीक तापमान वाला छेतर है रायगर बिलासपुर जहां पर 31 दिगरी सेलस्यस तक तापमार रहेगी वहीं कम तापमान वाला छेतर है मानपुर नरायनपुर जिला जहां पर 25 डिगरी सेलस्यस तक तापमार र रहनी वाली हैं इसके बाद बात करते हैं हवा की गत्टिय तो जिन जिलों में अधिक होने वाली है उन जिलों के नाम है बस्तर ।धंतेवरा बरांपूर जिला जहां पर foreign 이걸 only thirty ganty ki रबतार से हवाय चलेंगी वह ही बांकी दिलों की बात करे तो बांकी जिलो में 10 से 15 किलोमेटर पतिघंटे की रप्तार से हवा चलने वाली है अब ऐसे जिलो की बात करते हैं जहां पर मोसम साफ रहेगा तो बता दें कि आज खेरागर चुई खदान गंड़े इन ही सभी जिलो में मोसम साफ रहेगा अब ऐसे छेत्रों की बात करते हैं जहां पर छेटपुट वर्सा होने की संभावना जाहिर की हुई है तो उनमें से जिलो के नाम है मनेंद्रगर, सारंगर, पिलाएगर, मानपूर, सक्ती, रायगर, बस्तर, कोंडागाउ, दंतेवारा, बिजापूर, सुपमा और बर्रामपूर जिला इन सभी छेत्रों में छेटपु होने के अनुमाल लगा हुए हैं अब गरच चमक या फिर बिजले गीने की संभावनाओं की बात करें तो आज रायपोर्ट दुर्ग में अधीक रहेंगी गरच चमक की बिजले की संभावनाय रहेंगी अब भारी 22 वाज़ीलों की बात करें तो अंबिकापूर, कोर्भा, जांजगिर्चापा गोरेला पिंडर मरवाही जीला महासमुन दुर्गर राजनान गाउं कवर्धा बेमित्रा बालोद इन सभी छेत्रों में आज भारी बारिस के असार बताय हुए हैं तो यह रहा दोस्तो रायपुर मौसम वैज्यानी एचपी चंद्रा के मुताबिक बताये गए मौशम की हाल और मौशम की जानकारी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो इन्फर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा मिलते हैं ऐसे ही और नए अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में